जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करेंगे ssc gd की, राइट, जिसके की आप फॉर्म फिल कर चुके हैं। तो ये जो आपका ssc है, ये आपके दो तरीके के एग्जाम हैं यहाँ पे, ठीक है। ssc है आपका, आ, ये होता है आपका स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, ये आपका होता है यानी कि ssc जो है आपका। और जीडी का यहाँ पर जो मतलब है, राइट, जीडी है यहाँ पर जनरल ड्यूटी। मैं पहले आपको बता देता हूँ कि इंडिया में दो तरीके के एग्जाम होते हैं। जब हम बात करते हैं इंडिया की, राइट, तो यहाँ पे है इंडिया में दो तरीके के एग्जाम होते हैं। वो दो तरीके के एग्जाम कौन-कौन से हैं? जो पहला एग्जाम है आपका वो होता है यानी कि सब्जेक्टिव, राइट, और जो दूसरा एग्जाम है आपका वो होता है ऑब्जेक्टिव। क्या होता है? ऑब्जेक्टिव होता है आपका। सब्जेक्टिव एग्जाम कौन-कौन से हैं? देखिए, सब्जेक्टिव एग्जाम को करने के लिए सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों का पहले आपको मतलब बता देता हूं, ठीक है। सब्जेक्ट का मतलब होता है किसी चीज को आपको लिखना पड़ेगा, आपको कोई भी चीज डिस्क्राइब करनी पड़ेगी, ओपनली दिखानी पड़ेगी। ऑब्जेक्ट का मतलब होता है यानी कि आपको किसी चीज में से एक चीज को चुनना है, और वो क्या चुनना है? सही चीज चुनना है, राइट। तो मैं आपको बता देता हूं इसके बारे में। चलिए इरेज कर देते हैं। पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव ये जो सिस्टम है वो क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हम जो बात करते हैं, नंबर एक सब्जेक्टिव की बात करते हैं। किसकी? सब्जेक्टिव की बात करते हैं। और सब्जेक्टिव क्या है? मैंने क्या है, किसी चीज को बनाना, यानी इसके लिए आपको अपनी ही थ्योरी देखनी पड़ेगी। जैसे कि सपोज that IAS का एग्जाम हो गया, पीसीएस का एग्जाम हो गया, ये आपके सब्जेक्टिव एग्जाम होते हैं, राइट। लेकिन दूसरे नंबर पर जो होते हैं वो होते हैं आपके ऑब्जेक्टिव एग्जाम। क्या होते हैं? Objective exam, right. Objective exams होते हैं। ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स क्या है? किसी चीज को चुनना। जैसे सपोज that मैंने कोई भी टॉपिक पूछा आपसे कि भारत का प्रधानमंत्री कौन है, यानी who is the prime minister of India, तो आपको यहां पर चार ऑप्शन दिए जाएंगे। मान के चलो ए दे दिया, यानी कि हरगोविंद जो भी नाम है आपका, बी दे दिया, यहां पर भी कोई भी नाम दिया जा सकता है। एक ऑप्शन आपको दे दिया नरेंद्र मोदी, क्या दे दिया? नरेंद्र मोदी। ऑप्शन डी भी आपको दे दिया, यानी कि चार ऑप्शन है यहाँ पे, नन ऑफ दीजिए। तो यहां पर आपको एक ऑप्शन चुनना होगा, यानी कि यहां पर जो करेक्ट है वो क्या है? नरेंद्र मोदी है। यानी Narendra Modi is a prime minister of India. Bharat के प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र मोदी जी हैं। तो ये आपके ऑब्जेक्टिव हो गए, राइट। ज्यादातर बच्चे जो तैयारी करते हैं वो ऑब्जेक्टिव एग्जाम की करते हैं। केवल जो आपके ये रिलेटेड होते हैं, जैसे कि आपका यूपीएससी हो गया, राइट, तो वो एग्जाम जो आपके होते हैं वो सब्जेक्टिव होते हैं। जैसे कि सपोज that आपको कोई एसे लिखना पड़ेगा या आपको उसको डिस्क्राइब करना पड़ेगा, ठीक है।
ऑब्जेक्ट में आपको क्या करना है, चुनना है। सब्जेक्ट में अपनी तरफ से कुछ बनाना है, यानी थ्योरेटिकली जो एग्जाम है वो सब्जेक्टिव में आते हैं और यहाँ पर ऑब्जेक्टिव में आते हैं, जो आपको चुनना पड़ेगा, एक ऑप्शन देखना पड़ेगा। तो आज हम बात कर रहे हैं ssc gd, यानी कि आपका जो है कांस्टेबल एग्जाम है आपका। तो अभी हम इसके आगे बात करते हैं। देखिए ssc gd में जो मैथ के चैप्टर आते हैं आपके, वो मैथ का जो कंटेंट है वो क्या है। पहला चैप्टर आपका नंबर सिस्टम आता है, ठीक है, जिसको हम संख्या पद्धति कहते हैं, राइट। और दूसरा जो है आपका वो फ्रैक्शन आता है, जिसको हम भिन्न और साधारण भिन्न, इसमें हम दो टाइप पढ़ेंगे, यानी कि दशमलव भिन्न है। जैसे संख्या पद्धति में इसका मतलब क्या है, जो पहला चैप्टर है संख्या पद्धति, मैं शॉर्ट में लिख दे रहा हूं, मैं इसको पहले थोड़ा छोटा कर लेता हूं। पहला जो टॉपिक है आपका वो है संख्या पद्धति, यानी संख्या पद्धति का मतलब हो गया आपका नंबर सिस्टम। क्या हो गया? Number system. तो जो पहले टॉपिक पर चलते हैं, शॉर्ट में लिखूंगा मैं नंबर सिस्टम। इसमें हम कई सारे टाइप सीखेंगे, ठीक है। जैसे कि सपोज that हमें यूनिट डिजिट निकालनी आनी चाहिए। क्या आनी चाहिए? यूनिट डिजिट निकालनी आनी चाहिए। यूनिट डिजिट का मतलब हो गया जिसमें हम हिंदी में कहते हैं जिसको हम इकाई का अंक। ये हम आपको वीडियो में सिखाएंगे जब हम चैप्टर बाय चैप्टर हम इसको क्लियर करेंगे, राइट। इकाई का अंक निकालना, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं जिसमें आपको यानी कि नेचुरल नंबर्स भी देखने होंगे, ऑड नंबर्स आते हैं यहाँ पर, इवन नंबर्स आते हैं। ये बहुत सारी चीजें आपको जो सिखाएंगे वो हम किसमें सिखाएंगे? नंबर सिस्टम में सिखाएंगे, राइट। <coughs> दूसरा जो है आपका वो होता है आपका जो दूसरा चैप्टर है वो है आपका फ्रैक्शन, जिसमें आप दो चीजें जानेंगे। एक तो आपकी डेसिमल फ्रैक्शंस होती हैं जिसको हम दशमलव भिन्न कहते हैं, एक आपकी सिंपल फ्रैक्शन होती है जिसको हम साधारण भिन्न कहते हैं। तो मैं आपको बता देता हूं, यानी कि जो आपकी सिंपल फ्रैक्शन में आती है वो जैसे कि मैंने लिख दिया फोर अपॉन फाइव, ये आपकी एक सिंपल फ्रैक्शन है। एक चीज समझ लेना कि सिंपल फ्रैक्शन से ही हम जो दूसरा पार्ट लेते हैं, यानी the second part of the decimal fraction is depend on the first part of simple fraction, वो आपका सिंपल फ्रैक्शन ही होता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमें जो चार है यहाँ पर, इसमें फाइव से डिवाइड करना होगा, जितना आंसर आएगा वो डेसिमल में निकल कर आ जाएगा। कितना आ जाएगा? डेसिमल में। यानी कि अगर सपोज that हम इसको करेंगे तो कितना आ गया यहाँ पर, यानी पॉइंट एट जो आएगा ये कौन सा आएगा? डेसिमल फ्रैक्शन है। तीसरा जो चैप्टर हम लेते हैं आपका वो है आपका कौन सा? सिंप्लीफिकेशन। सिंप्लीफिकेशन में यानी कि जिसको हम हिंदी में कहते हैं सरलीकरण। क्या कहते हैं? सरलीकरण। यहां पर संख्याओं को सॉर्ट करना सीखेंगे। सिंप्लीफिकेशन में भी हमारे जो रिलेटेड होते हैं वो नंबर से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके आते हैं। आपका है वर्गमूल और घनमूल और करणी। तो वर्गमूल घनमूल जो चौथा है आपका, यहां पर हम रूट्स के बारे में सीखेंगे। स्क्वायर रूट हो गया आपका, क्यूब रूट हो गया आपका, करणी यानी कि सर्ड्स हो गया जिसको हम क्या कहते हैं हिंदी में करणी कहते हैं। <coughs> अगला है आपका औसत यानी कि एवरेज। इसमें हम एवरेज के बारे में सीखेंगे।
अगला चैप्टर आपका परसेंटेज है। प्रतिशत तो आप जानते हैं, मैं आपको बता दूंगा जब चैप्टर कराएंगे कि परसेंटेज किसकी होती है, 100 की होती है, राइट। आगे लाभ हानि और बट्टा है आपका, जिसको हम प्रॉफिट लॉस एंड डिस्काउंट कहते हैं। फिर रेशियो एंड प्रोपोर्शन यानी कि अनुपात समानुपात है। अगला है आपका साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज, काम और समय, चाल समय और दूरी और क्षेत्रमिति। ये आपके चैप्टर्स आते हैं जो मैथमेटिक्स के चैप्टर हैं, जो आपके जीडी में आते हैं, राइट। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, चलिए ये आपको हो गया। अब मैं आपको बता देता हूं आगे। देखिए ये जो जीडी का एग्जाम है, आपने भर रखा होगा, बहुत से स्टूडेंट ने इसको फिल किया होगा। एग्जाम डेट जो है आपकी आने वाले, यानी कि इससे अभी जो नोटिफिकेशन आया हुआ है करंटली, वो 16 नवंबर 2015, 2021 से लेकर वो आपका एग्जाम होगा। इसको खत्म कर दिया जाएगा 15 दिसंबर 2021 तक। जो अभी आपके पास में टाइम है वो मान के चलिए कि 26 दिन है। कितने हैं? 26 दिन है। मैं आपको लिख के दे सकता हूं, 100% आपको ये प्रॉमिस करता हूं, अगर आपने हमारी वीडियोस क्लासेस पर डे के हिसाब से कर ली और आपने थोड़ा ध्यान लगा दिया तो मैं लिख के दे सकता हूं कि मैथमेटिक्स में आपको जीडी में सॉल्व करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों आप हमें फॉलो करेंगे रोज, और हमारी आपको हमारे चैनल Augastu Learning पर आप जाएंगे, अगास्तु यूट्यूब पर सर्च करेंगे, जिसमें आपको सारी वीडियो, सारी क्लासेस टॉपिक बाय टॉपिक आपको हम करा देंगे, राइट। इतना प्रॉमिस मैं आपसे कर सकता हूं, अगर आपने क्लासेस पूरी कर ली तो 100% आप मैथ में से, यानी कि जो आपके मैथ के 25 क्वेश्चन जो आपके आते हैं, मैं आपको बता सकता हूं कि कम से कम 22 से 22 क्वेश्चन आप आराम से करके आ जाएंगे, ये आपका एवरेज आ जाएगा। बस आप हमें फॉलो कीजिएगा और हमारी क्लासेस को टाइम से कीजिएगा। तो आपने, मैं बता देता हूं, रजिस्ट्रेशन जो आपने किया होगा वो 17 जुलाई, ये वो फॉर्म है जो 17 जुलाई 2021 से भरे गए थे और 31 अगस्त 2021 तक जो उनका लास्ट डेट थी, राइट। वैकेंसी हमारे पास देखिए काफी सारी वैकेंसी है, 25,271 ये आपके हैं, यानी 25,271 वैकेंसी है, जो काफी वैकेंसी है। आप थोड़ी सी मेहनत कर लेना, आप सीख जाएंगे। देखिए मैं आपको पहले ही बता देता हूं, आपका जो ये सिलेबस है वो किस तरीके से आएगा, यानी आपकी रीजनिंग आएगी 25 नंबर की, ठीक है, और आपका जो आएगा जनरल नॉलेज 25 नंबर का आएगा, आपकी एलिमेंट्री मैथमेटिक्स 25 नंबर का आएगा, आपकी इंग्लिश और हिंदी, या तो आप इंग्लिश देखिए इसमें दो पार्ट हैं, आपके दो पार्ट हैं, एक आपका इंग्लिश है, ठीक है, और एक आपका हिंदी है। तो आप ये मत सोचना कि इंग्लिश हिंदी दोनों आपको करनी है, नहीं, आपको एक पार्ट करना है, या तो आप इंग्लिश कर लीजिए या फिर आप हिंदी कर लीजिए, तो दोनों में वो आपकी चॉइस होगी आप क्या करना चाहते हैं। अगर आपकी कमांड इंग्लिश में अच्छी है तो आप इंग्लिश कीजिएगा, अगर आपकी कमांड हिंदी में अच्छी है तो आप हिंदी कीजिएगा, राइट। इस तरीके से आपको करना है। ये ssc के बारे में जानकारी है। देखिए मैं पहले ही बता दे रहा हूं, आपके पास 26 दिन है मात्र। हम आपको यानी कि 15 से 16 दिन जो आपको पढ़ाएंगे वो शॉर्ट ट्रिक से मैथ पढ़ाएंगे, और जितने भी आपके जो चैप्टर्स हैं जो मैंने यहां पर दिखाए हैं ये आप सारे कवर कर लोगे। मैं फिर वही दोहराता हूं, अगर आप थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे तो आप कम, इसमें मैं मैथमेटिक्स की आपको बोल के चल रहा हूं कि 100% आप मैथ में पास हो जाएंगे, आप फेल नहीं होंगे। क्योंकि मैं बता देता हूं इसको पार करने के लिए आपको मान के चलिए 75 टू 80 नंबर्स आपको लाने होंगे, राइट। तो चलिए दोस्तों, मैंने आपको ये बता दिया जीडी के बारे में। नेक्स्ट क्लासेज में जब हम बात करेंगे तो टॉपिक बाय टॉपिक इनको क्लियर कराएंगे, ठीक है। तो मैंने अभी आपको बताया था जीडी के बारे में। तो हम जो अगर अपने शेड्यूल की बात करें, जो हमारा टाइम टेबल रहेगा क्लासेज का, देखिए वो हमारा जो रहेगा वो मंडे, यानी कि मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे और आपका फ्राइडे और सैटरडे, राइट। ये आपका इस तरीके से हम क्लासेस चलाएंगे अपनी, वो मंडे को चलेगा आपका, आपको मैथ और जीके की क्लासेस मिल जाएंगी, राइट। और आपको ट्यूसडे में जाएंगे तो आपको रीजनिंग और हिंदी मिल जाएगी, राइट। आप वेडनेसडे को जाएंगे तो वेडनेसडे को आपको मैथ और जीके मिल जाएगी, राइट। और अगर हम थर्सडे को जाएंगे तो थर्सडे को आपको रीजनिंग और हिंदी मिल जाएगी, रीजनिंग और हिंदी। फ्राइडे को जाएंगे तो फ्राइडे को आपको मैथ और जीके मिल जाएगी, राइट। और आपको हम अगर सैटरडे को जाएंगे तो सैटरडे को आपको रीजनिंग और हिंदी मिल जाएगी। तो बच्चों यहाँ पर जो आपको क्लासेज मिलेंगी वो इस तरीके से मिलेंगी। इसका शेड्यूल ये है कि मंडे से सैटरडे तक आपको हमारा जो यूट्यूब चैनल है वो हमारे, देखिए आपको जो क्लासेज लाइव मिलेंगी, आपको यूट्यूब पे जो क्लासेज मिलेंगी वो आपको एक बजे से लेके, यानी कि आपका ये हो गया वन पी एम से लेके और थ्री पी एम तक आपको ये क्लासेज मिल जाएंगी, राइट। थ्री पी एम तक हमारी पर डे ये क्लासेज चलेंगी और आप यूट्यूब पर देख सकते हैं। हमारा जो यूट्यूब चैनल है, ठीक है, वो यूट्यूब चैनल में तो आपको बता देता हूं, आप लिख लेना, यानी हो गया A U G A S T U Augastu L E A R N I N G, Augastu learning पर आपको एक क्लासेज मिल जाएंगी। तो आप पर डे क्लास कर सकते हैं बच्चों। हमारे यहाँ देखिए जीके के भी जो टीचर्स होंगे, रीजनिंग के भी जो टीचर्स होंगे, हिंदी के भी जो टीचर्स होंगे वो एक्सपर्ट होंगे। और मैं आपको फिर वही बताने जा रहा हूँ कि आप थोड़ी सी मेहनत कर लेना हमारे साथ में। आप यहाँ पर अगर आपने हमारी क्लासेस टाइम टू टाइम कर ली तो हम आपसे वादा कर सकते हैं कि आपका सिलेक्शन पक्का है, आपका जो सिलेक्शन है वो पक्का है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिलेक्ट होना है। तो आप अपने आप को इतना मजबूत बना दीजिए कि आप यहाँ पे थोड़ी सी मेहनत करके अपने आप को सिलेक्ट कर पाएंगे, राइट। तो ये आपके लिए मैंने शेड्यूल शेयर कर दिया है, SSC GD के बारे में बता दिया है। धन्यवाद दोस्तों।